Hello student, welcome to my channel innovationwifistudy. I am Roshan. तो स्टूडेंट आज अपन सीखेंगे भाग कैसे दिया जाता है। तो वो क्लास लगाने से पहले, शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि आपको सामने दिखाई दे रहा होगा कि क्लास नाइन्थ है, टेंथ है, इलेवेंथ है, इन सभी की और ट्वेल्थ है। जो न्यू सिलेबस आया है NCERT का, उनकी जो मैथमेटिक क्लासेस अपने चैनल पे लगाई जा रही है, टोटल कोर्स आपको फ्री में दिया जाएगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, क्लासों को लाइक करें, शेयर करें। चलेगा। तो आज अपन क्या सीखेंगे? भाग करना। आप बोलोगे सर क्या मजाक कर रहे हैं, हमें क्या भाग नहीं आता? हाँ चलेगा, हमने बहुत बार भाग किया होगा, जैसे आपने किया होगा सर जी हमने तो 20 में 3 का भाग देना आता है, जो भी वैल्यूज है संख्याओं का भाग देना आता है। तो हम यहाँ पे देखो 20 में 3 का भाग देते हैं तो भाग कितनी बार जाएगा? 6 बार जाएगा, और 6 तीन अठारह, यहाँ पे 2 शेषफल, ये 2 बचेगा तो ये तो हमारे पास में एक शेषफल बचेगा। पूरी वीडियो देखना, क्लियर हो जाएगा जो भी डाउट है। और यहाँ पे ये 6 क्या है हमारे पास में? भागफल है। और यहाँ पे ये 3 क्या है? ये आपके पास में भाज्य है, अ, भाजक है। और यहाँ पे 20 क्या है? भाज्य है। ये आपके पास में भाज्य है, ये भाजक है, ये भागफल है, ये शेषफल है। हमने अब तक ऐसा ही भाग सीखा होगा, लेकिन आज ऐसा भाग सीखेंगे। जैसे मैं लिखूंगा कि x की स्क्वायर प्लस में 5 में इस वैल्यू में अगर आपको भाग देना पड़े x plus one का, तो भाग कैसे देंगे। तो आज की क्लास पूरी की पूरी इस भाग पे रहेगी, ठीक है। ये इसमें हमारे पास में ये समझ गए ना, ये समझना जरूरी है। हमारे पास में देखो भाज्य है, भाज्य छोटा नाम है, भाज्य जय आधा है। मैं आपको स-, बताने जा रहा हूं यहां से, मेरे बताने का मकसद क्या है, इसमें आपके डाउट रहता है, बहुत से स्टूडेंट के डाउट रहता है कि भाज्य और भाजक में। तो यहां पे ये डाउट क्लियर करना चाहूंगा कि भाज्य में भा आधा जय ये, यानी इसमें ढाई अक्षर है और इसमें पूरे 3 अक्षर हैं, इसमें 4 अक्षर हैं, इसमें भी 4 हैं। लेकिन अब भाज्य यानी सबसे छोटा है, सबसे छोटे को अंदर रखेंगे, सबसे छोटे को क्या करेंगे? अंदर रखेंगे। भी उस पे तो सभी रोब जमाएंगे तो वो बोलेंगे तू अंदर चल। तो यहां से हमारे पास में क्या आएगा? भाज्य आएगा। बाहर क्या आएगा? भाजक आएगा। और ये तो आपको आता ही है, ये आपके पास में भागफल और नीचे आएगा शेषफल, ठीक है। तो अपन इसको भाज्य और भाज्य ब-, इसको प्राप्त कैसे करेंगे? अगर हमें ये प्राप्त करना पड़े तो अपन ऐसे ही करेंगे ना कि भाज्य बराबर इसका जो मल्टीप्लाई करेंगे, भाजक का भागफल के साथ में मल्टीप्लाई, भाजक का भागफल के साथ में मल्टीप्लाई, यानी हमारे पास में आएगा भाजक गुणा भागफल और प्लस में क्या आएगा, रिमाइंडर यानी शेषफल, प्लस में क्या आएगा, शेषफल आएगा। तो देखो अपने अपन ने भाग दिया था 20 में 3 का भाग दिया था, तो यहां से 20 हमारे पास में भाज्य है। भाज्य कैसे प्राप्त होगा, यानी हमारे पास में भाजक 3 है, 3 का गुणा भागफल 6 के साथ में करवा दिया, प्लस में रिमाइंडर हमारे पास में 2 ऐड कर दिया, तो 20 बराबर 20 आएगा। चेक कर सकते हैं, 20 बराबर छह तीन अठारह प्लस में 2, तो हमारे पास में आ गया 20 बराबर 20। क्या प्राप्त हो गया, 20 के बराबर 20 प्राप्त हो गया। तो ये हमारे पास में ये आपको अच्छे तरीके से याद करना है कि भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणा भागफल प्लस में शेषफल आना चाहिए। यहां तक क्लियर हुआ क्या, समझ गए? चलेगा अपन अब एग्जाम्पल पे चलते हैं। इसके जितने भी एग्जाम्पल हैं, जैसे 6 7 8 9 10, 10 एग्जाम्पल करेंगे। इसके बाद में हमारी एक्सरसाइज 2.3 रहेगी। तो ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज 2.3 है, इसी एग्जाम्पल के बेस पे है। पूरा ध्यान लगा के देख लेना, 10 नंबर एग्जाम्पल लास्ट तक चले जाना, यानी जो भी आपके डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। अब देखो हाँ, यहां हमें दिया गया है एग्जाम्पल नंबर 6, क्या px को gx से भाग दीजिए। px को gx से भाग देना है। px का मान आपको दे रखा है x प्लस में तीन एक्स की स्क्वायर माइनस में वन, और gx का मान आपको दे रखा है वन प्लस में x। तो स्टूडेंट अच्छे तरीके से यहां से ध्यान रखना है कि हमें भाज्य कौन सा है, भाजक कौन सा है। तो हमारे पास में मैं लिखूंगा px क्या है, px को भाग देना है gx से, तो px को अंदर रखेंगे, अंदर किसको रखेंगे, px को रखेंगे। और px का मान कितना है, ये देखो सबसे पहले बड़ी पावर लिखते हैं, सबसे पहले बड़ी पावर लिखेंगे तो हमारे पास में तीन एक्स का स्क्वायर प्लस में x माइनस में x, इसको क्या है हमें क्रम से जचाना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। और gx से भाग देना है, gx का मान कितना है, x प्लस में वन है, इसने वन प्लस में x दे रखा है तो हमें लिखना है इसको x प्लस में वन। चलेगा, यहां तक क्लियर हुआ ना। अब देखो हमें यहाँ पे तीन बनाना है, क्या बनाना है, यहाँ पे तीन बनाना है और x की स्क्वायर बनाना है। तो मैं इस x प्लस में वन के प्रथम एलिमेंट में, प्रथम एलिमेंट क्या है, प्रथम अवयव है, इसमें क्या है, x है। इस x को किससे मल्टीप्लाई करूं कि मेरे पास में तीन एक्स की स्क्वायर आ जाए और वो भी प्लस का आए, तो मैं इसको तीन से गुणा कर दूं तो तीन आ जाएगा। और x मेरे पास में है, मैं इसको x की स्क्वायर से गुणा कर दूंगा तो मेरे पास में यहां से गुणा करके देखो दोनों के साथ में गुणा जाएगा, तो तीन एक्स की स्क्वायर प्लस में एक के साथ में होगा तो तीन, सॉरी तीन एक्स की क्यूब क्यों क्यूब क्यों होगा, यहाँ पे x की स्क्वायर है और यहाँ पे x है, तो आधार समान होने पे घातें जुड़ जाती हैं। तो x डॉट x की स्क्वायर बराबर क्या होगा, इसकी घात एक है तो हमारे पास में x की घात दो प्लस में एक तीन हो जाएगा। x की घात हमारे पास में क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो यहां से हमारे पास में क्या होगा, तीन एक्स की क्यूब, तीन एक्स की क्यूब, और ये हमारे पास में आएगा तीन एक्स की स्क्वायर। तो यहां पर भाग कितनी बार दिया हमने, भाग दिया तीन एक्स की स्क्वायर बार। कितनी बार दिया, तीन एक्स की स्क्वायर बार दिया। तो यहां से जो रिजल्ट आएगा वो तीन एक्स की, सॉरी यहां पे स्क्वायर ही बनाना है, स्क्वायर ही बनाना है तो एक्स से ही भाग करना पड़ेगा। हाँ, यहां से क्यूब नहीं बनाना है, क्यूब नहीं बनाओगे तो आपको क्या करना है, थ्री एक्स से ही भाग कर, अ, अ, भाग देना, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहां से थ्री एक्स का स्क्वायर बनेगा और ये डायरेक्ट ऐसा ही बन जाएगा। अगर यहाँ पे क्यूब होता तो क्या करते हम, एक्स की स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते, जाहिर सी बात है। तो हमारे पास में थ्री एक्स का स्क्वायर बन गया, क्या बन गया, थ्री एक्स का स्क्वायर बन गया, प्लस में साइन तो प्लस का ही आएगा, प्लस में हमारे पास में क्या बनेगा, थ्री एक्स। अब देखो इसको काटना है, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, क्या करें भी माइनस घटा दें, घटाएंगे तो हमेशा ही साइन माइन चिन्ह बदल जाएंगे, तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस का है, ये, ये भी किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो ये तो दोनों कट गए। हमारे पास में देखो माइनस का तीन एक्स है, प्लस का एक्स है, तो माइनस के तीन एक्स है, देखो माइनस के तो तीन एक्स हैं और प्लस का एक्स है, तो माइनस के कितने बचेंगे, दो एक्स माइनस के बचेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा माइनस का दो एक्स, ऊपर से माइनस एक उतारूंगा। अब मेरे को क्या बनाना है, यहाँ पे माइनस लेके आना है, तो माइनस लेके आऊंगा तो सबसे पहले अगर यहाँ पे पहले एलिमेंट में माइनस है, जो पहला एलिमेंट यहाँ पे माइनस का है, तो यहाँ पे हमेशा ही माइनस से मल्टीप्लाई करना होता है। अब इसके बाद में देखो यहाँ पे टू बनाना है तो टू से मेरे को इस x को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और x का x है तो माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास में बनेगा माइनस के टू एक्स। अब माइनस टू का मल्टीप्लाई एक के साथ में करेंगे, यहाँ पे प्लस का एक है, यहाँ पे माइनस का दो है, तो प्लस माइनस माइनस ये हमारे पास में आएगा दो। अब देखो यहाँ पे ये भी माइनस का ये भी माइनस का, कैंसिल नहीं होगा, तो यहां से क्या करें, घटाएंगे, घटाएंगे तो इसमें साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा ये भी प्लस का हो जाएगा, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। हमारे पास में प्लस का दो बच गया और माइनस का एक है, तो प्लस का दो है माइनस का एक है, तो प्लस की वैल्यू ज्यादा है, कितनी ज्यादा है, एक ज्यादा है, तो हमारे पास में ये रिजल्ट आ गया। ठीक है, ये तो आपको रफ काम करना था और भाग इस प्रकार से देना है। ठीक है, अब यहां पे मेरे को ये बताओ कि भागफल कितना है। अगर यहां से आपसे पूछ ले कि भागफल बताओ कितना आएगा, भागफल, तो भागफल आपके पास में आ गया तीन एक्स माइनस में दो, कितना आ गया, तीन एक्स माइनस में दो आपके पास में भागफल आ गया। अगर आपसे पूछे शेषफल, शेषफल कितना है? शेषफल आपके पास में एक है। अगर आपसे पूछे भाजक, तो भाजक बराबर क्या है? X प्लस में एक है। और अगर आपसे पूछे कि भाज्य क्या है, तो भाज्य भी अंदर रहेगा, सबसे छोटा है, तो हमारे पास में थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में वन, ये आपके पास में आएगा। ठीक, आपको भाग करना है। अगर आपसे शेषफल पूछे शेषफल बता सकते हैं, भागफल पूछे तो भागफल बता सकते हैं। क्लियर हुआ ना? कोई डाउट है क्या? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है, आपको उसका जवाब दिया जाएगा। अब देखो सात नंबर एग्जाम्पल वाला क्या बोल रहा है कि ये हमें कोई भी जो भी है पीछे वाले में पी एक्स जी एक्स दे रखा था, कोई जरूरी नहीं भी पी एक्स जी एक्स ही मिले। अब देखो यहाँ पे ये एक इक्वेशन दे दिया, इसको क्या है एक्स माइनस एक से क्या करना है, भाग करना है। तो जिससे भाग करेंगे वो तो बाहर रखेंगे और जिसको भाग करेंगे वो अंदर रखेंगे। तो देखो क्या प्रोसेस रहेगी स्टूडेंट, भाग का निशान लगाओगे, छोटी क्लासों में लगाते आ रहे हैं सर जी, लगाते आ रहे हैं। थ्री एक्स की पावर चार माइनस में फोर एक्स की पावर थ्री माइनस में थ्री एक्स माइनस में वन, और ये हमारे पास में क्या है एक्स माइनस में वन। अब इसमें भाग करना है और इसमें बहुत बार कंफ्यूज होते हैं बच्चे बच्चे उसमें हाँ डाउट ज्यादा, बहुत ज्यादा डाउट रहते हैं कि सर जी हमने तो भाग करना तो सीखा था लेकिन ऐसा भाग नहीं करना सीखा। हाँ बेटे, अब आगे आगे जैसे बड़ी क्लासों में चले चलोगे तो वैसे वैसे क्या है भाग के टाइप भी चेंज होते जाएंगे। अब यहां से देखो भाग तो सेम उसी तरीके से करना है लेकिन यहाँ पे वैल्यू चेंज हो गया। अब थ्री बनाना है, थ्री बनाना है तो मेरे को थ्री लेके आना पड़ेगा, थ्री से तो मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे एक्स की पावर चार है, तो चार बनाने के लिए मैं एक्स की क्यूब से गुणा कर दूं क्या, एक्स की क्यूब से गुणा कर दूं तो थ्री एक्स की क्यूब से मैं इसको गुणा करूंगा तो मेरे पास में बनेगा थ्री एक्स की पावर एक और एक्स की क्यूब, एक्स की पावर कितनी हो जाएगी चार, बीच में आएगा माइनस तीन और ये हमारे पास में होगा एक्स की क्यूब। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखो कि ये भी प्लस का है, ये भी प्लस का है, लेकिन कटेगा तो नहीं। काटने के लिए अपन क्या करेंगे, घटाएंगे, घटाएंगे तो हमेशा ही साइन क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। तो ये माइनस का और ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो ये प्लस माइनस तो ही कट जाएंगे। हमारे पास में देखो चार एक्स की क्यूब माइनस का है और तीन एक्स की क्यूब प्लस का है, तीन एक्स की क्यूब प्लस का है तो माइनस का ज्यादा है ना, और कितना ज्यादा है, माइनस के एक्स की क्यूब ही ज्यादा है, अरे एक ही एक्स की क्यूब ज्यादा है ना, कोई डाउट है क्या? अब देखो माइनस का तीन है, माइनस के तीन एक्स आएंगे, चलेगा यहां से माइनस का तीन एक्स उतार लिया ऊपर से।
अब मैं क्या करूंगा, मेरे को माइनस लेके आना है, तो मैंने बताया अगर माइनस चिन्ह दिखते ही माइनस से मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि यहाँ पे माइनस की एक्स की क्यूब है ना, तो मैंने यहाँ पे माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे तो एक्स है, यहाँ पे तो एक्स है, लेकिन यहाँ पे एक्स की क्यूब बनाना है, तो क्या करेंगे, एक्स की स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, एक्स की स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास में ये बनेगा माइनस एक्स की क्यूब माइनस और माइनस प्लस, ये हमारे पास में बनेगा एक्स का स्क्वायर। तो हमारे पास में देखो ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, कटेगा नहीं, काटने के लिए घटाएंगे और घटाते हैं तब माइनस के साइन चेंज हो जाते हैं, साइन चेंज हो जाते हैं, जो प्लस का है वो माइनस का, जो माइनस का है वो प्लस का, तो माइनस का ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। अब देखो माइनस के एक्स की स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स की स्क्वायर है ही नहीं, तो मेरे पास में यहाँ पे क्या बच गया, माइनस के एक्स की स्क्वायर बच गया, और यहाँ पे देखो माइनस का तीन एक्स है, माइनस का तीन एक्स है, और ऊपर से हमने क्या उतार लिया, माइनस का एक और उतार लिया। क्या उतार लिया, माइनस का एक और। अब देखो मेरे को यहाँ पे माइनस बनाना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, माइनस से तो मल्टीप्लाई करूंगा करूंगा, लेकिन मेरे को यहाँ पे एक्स का स्क्वायर बनाना है, यहाँ पे मेरे पास में एक्स है, तो मैंने क्या कर दिया, माइनस एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ से माइनस एक्स का एक्स के साथ में एक्स का स्क्वायर, माइनस और माइनस प्लस एक्स का एक के साथ में एक्स, तो ये हमारे पास में क्या होगा, ये तो हमारे पास में प्लस और ये हमारे पास में होगा माइनस। घटाएंगे तो साइन चेंज हो जाते हैं, ये हमारे पास में कट जाएगा। ये देखो माइनस का तीन है, माइनस का एक्स है और ये माइनस के तीन है, तो माइनस के कितने हो जाएंगे, चार एक्स, और ये माइनस का एक है ही ऑलरेडी। अब देखो मेरे को यहाँ पे माइनस बनाना है, चलेगा माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, और हमें यहाँ पे क्या बनाना है, चार एक्स बनाना है, तो एक्स तो ऑलरेडी है ही, लेकिन माइनस चार से मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा, तो मेरे पास में आएगा माइनस के चार एक्स, माइनस और माइनस प्लस के आएंगे चार हमारे पास में। अब देखो माइनस के चार एक्स हैं, ये माइनस के हैं दोनों ही, घटाएंगे तो ये तो प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा, तो ये प्लस माइनस कट जाएंगे, माइनस का चार और माइनस का एक, माइनस के पांच, आपके पास में कितना आ गया, माइनस के पांच, तो माइनस के पांच तो आपके पास में शेषफल, और ये आ गया भागफल। भागफल क्या है, तीन एक्स की पावर तीन माइनस में एक्स का स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस में वन, माइनस के हैं चार, ये आपके पास में भागफल आ गया। शेषफल लिखोगे, शेषफल हमेशा हमेशा ही क्या होता है, शेषफल हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू आती है, हमेशा ही कांस्टेंट वैल्यू आती है, उसमें कोई भी चर नहीं आता, अचर राशि होती है। तो शेषफल इसका क्या आ गया, माइनस के पांच आ गया। क्लियर हुआ क्या, कमेंट करके बताएं। अरे समझ में आया है ना, और भी समझ में आ जाएगा, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है।
कुछ तो समझ में आ रहा होगा। अगर आपके 50% समझ में आ रहा है, एक बार दोबारा वीडियो को देखोगे और 2.3 चैप्टर करोगे तो आपके पास 100 में से 100% आएगा। फिर भी नहीं आता है समझ में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, फिर भी मेरे पास में और सॉल्यूशन है इसका, और भी बता दिया जाएगा आपको। अब देखो एग्जाम्पल 8 नंबर में क्या बोला गया है, ये हमें px दे दिया, ठीक, px को x प्लस एक से भाग देने पे प्राप्त शेषफल ज्ञात कीजिए। अब इसने डायरेक्ट पूछा है हमसे भी अब की बार शेषफल बताओ। पहले तो हम डायरेक्ट बता रहे थे, कोई दिक्कत नहीं थी, हम बता रहे थे शेषफल और इसका भागफल, लेकिन अब इसने पूछा है अब की बार तो जरूर लिखना पड़ेगा हमें नीचे कि लो जी ये शेषफल है। तो कैसे निकालोगे, भाग किसका करना है, x प्लस में एक का करना है, x प्लस में एक से भाग करना है और किस पे करना है, लो जी इस पे करना है x की पावर तीन प्लस में वन, इस पे भाग करना है। अब देखो यहाँ पे x है और यहाँ पे प्लस का x की पावर थ्री है, तो x की पावर थ्री बनाने के लिए अपन क्या करेंगे, x की स्क्वायर से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हमारे पास में आएगा x की पावर थ्री प्लस में x की स्क्वायर। तो यहाँ से देखो ये तो माइनस का हो जाएगा और ये भी हमारे पास में क्या हो जाएगा, माइनस का, तो ये तो दोनों कैंसिल हो जाएगी। ये हमारे पास में माइनस के x की स्क्वायर प्लस में वन, माइनस के x की स्क्वायर प्लस में वन। अब देखो यहाँ पे माइनस बनाने के लिए अपन क्या करेंगे, माइनस x है यहाँ पे x का स्क्वायर बनाने के लिए x से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास में आएगा माइनस के, ये देखो माइनस के x का x के साथ में x का स्क्वायर, x का x के साथ में, हाँ माइनस का x का स्क्वायर, और ये हमारे पास में क्या होगा माइनस के x क्या, हाँ माइनस के x। अब देखो ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, कटेगा नहीं, कटेगा नहीं तो वो घटाएंगे, घटाएंगे तो विपरीत चिन्ह हो जाते हैं, ये प्लस का हो जाएगा तो ये भी प्लस का होगा, ये दोनों कट गए माइनस प्लस, हमारे पास में प्लस का x बच गया और ये हमारे पास में क्या बच गया, प्लस का एक, प्लस का एक्स है प्लस का एक बचे। अब अपन क्या करेंगे, प्लस एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में यहां से हो जाएगा, अब भाग देंगे प्लस एक बार, तो ये हमारे पास में x प्लस में एक, और ये देखो घटाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये भी माइनस का हो जाएगा, तो हमारे पास में शेषफल कितना आएगा, ये भी कट गया और ये भी कटेगा, तो शेषफल कितना आएगा, जीरो। शेषफल आपके पास में कितना आ गया, जीरो शेषफल आ गया। यही बताना था आपको। क्लियर हुआ क्या? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिएगा। अब देखो ये नाइन नंबर एग्जाम्पल क्या बोल रहा है कि x की पावर चार प्लस में x की पावर तीन माइनस में दो एक्स की स्क्वायर प्लस में x प्लस में वन को x माइनस वन से भाग देने पे प्राप्त शेषफल ज्ञात करना है।
अब स्टूडेंट देखिएगा, आप भाग विधि से भी इसको सोल्व कर सकते हैं। एक आपके पास में शेषफल प्रमेय विधि आती है, एक आपके पास में शेषफल प्रमेय विधि आती है, तो उससे कैसे निकालेंगे? हम निकालेंगे जैसे हमें भाग किससे देना है, अभी x माइनस एक से देना है, और किस पे देना है, x की पावर चार प्लस में x की पावर तीन माइनस में दो एक्स स्क्वायर प्लस में x प्लस में वन में, ठीक है। अगर अपन शेषफल प्रमेय विधि से करें, भाग विधि से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, भाग देने पे प्राप्त शेषफल क्या होगा, तो भाग विधि तो आपको समझ में आ गई, मैं शेषफल प्रमेय विधि से बता देना चाहूंगा। यानी हमें जिससे भाग देना हो, किससे भाग देना है, x माइनस वन से भाग देना है, तो उसको ही हमेशा ही क्या करोगे, जीरो के बराबर रखोगे। हमेशा ही क्या करोगे, जीरो के बराबर रखोगे। माइनस का x है इधर जाएगा तो माइनस का एक है इधर जाएगा तो माइनस का हमारे प्लस का हो जाएगा ना, अरे माइनस का है इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो हमारे पास में प्लस का x, तो x का मान हमारे पास में क्या आ गया, एक आ गया। अब हमने मान लिया ये कोई क्या है, फलन है हमारे पास में, px फलन मान लिया जो भी है, px हमने मान लिया कि x की पावर चार प्लस में x की पावर थ्री माइनस में टू एक्स की स्क्वायर प्लस में x प्लस में वन। अब देखो x बराबर एक रखना है इसमें, तो अपन क्या करेंगे, p1 करेंगे, तो p1 x की जगह एक रखेंगे हमें, तो एक की पावर चार है, एक की पावर चार है प्लस में एक की पावर तीन है माइनस में दो, एक की पावर दो है प्लस में एक प्लस में एक। अब देखो एक की पावर एक, एक की पावर चार करो, एक की पावर हजार करो, एक ही आएगा, प्लस में एक की पावर तीन करो, एक ही आएगा, माइनस में ये हमारे पास में दो प्लस में एक प्लस में एक हमारे पास में दो, इस दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, एक प्लस में एक हमारे पास में कितना आ गया, दो, कितना आ गया, दो, दो दो आपके पास में जो रिजल्ट है उसे ही हम क्या बोल सकते हैं, शेषफल, उसे ही हम क्या बोलेंगे, शेषफल बोलेंगे। ये आपके पास में शेषफल है। अगर आप भाग विधि से, जैसे आप ऐसे करना चाहो ना, इस विधि से कि x की पावर चार है प्लस में x की पावर थ्री है माइनस में टू एक्स की स्क्वायर है प्लस में x है प्लस में वन है, तो हमारे पास में यहाँ से अगर हमने भाग कर दिया x माइनस में एक से, तो वो ही रिजल्ट आएगा यहाँ से। जो आपके पास में शेषफल बचेगा ना वो कितना आएगा, दो ही आएगा। तो आपकी मर्जी है, आप कौन से से भी कर लेना। अब चलेगा, कर लोगे आप, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने करवा दिया है अच्छे तरीके से, ऐसे कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट पे चलें, दस नंबर एग्जाम्पल क्या बोल रहा है, जांच कीजिए कि बहुपद क्यूटी, बहुपद क्यूटी फोर टी की पावर थ्री प्लस में फोर टी की पावर दो माइनस में टी माइनस में वन, टू टी प्लस में वन का एक गुणज है, टू टी प्लस में वन का एक गुणज है। अब देखो गुणनखंड बोले या हम गुणज बोले तो इसका रिजल्ट क्या आता है। अगर हम इस टू टी प्लस में वन से, इस टू टी प्लस में वन से अगर हम इस क्यू टी में भाग दें, इस क्यू टी में भाग दें, क्यू टी हमारे पास में ये, अगर इसमें भाग दें तो इसका अगर शेषफल जीरो आ जाता है, अगर शेषफल जीरो आ जाता है तो अपन बोलेंगे भी ये इसका गुणज है। अगर शेषफल जीरो नहीं आता है तो वो उसका गुणज नहीं है। क्लियर हुआ क्या? जो भी डाउट है क्लियर हो गया क्या? क्या बताने जा रहा हूं मैं। अब आपको क्या करना है, सेम प्रोसेस करना है। भाग दे के देखना चाहें तो देख सकते हैं, लेकिन मैंने शेषफल प्रमेय से बताया था कि हमें भाग किस से देना है, टू टी प्लस में वन का देना है। इसको जिस जैसे टू टी प्लस में वन से तो भाग देना है, और देना किसको है, क्यू टी को देना है, और जिससे भाग देंगे उसको हमेशा ही बराबर जीरो रखेंगे। ये हमारे पास में इधर आएगा एक आएगा, सॉरी प्लस का एक इधर आएगा तो माइनस का एक हो जाएगा ना, तो हमारे पास में यहाँ से टू टी बराबर टू टी बराबर माइनस का एक है, तो ये हमारे पास में टी बराबर क्या आएगा, टी बराबर देखो माइनस का एक बटा दो, टी का रिजल्ट कितना आएगा रे, माइनस का एक बटा दो आएगा, क्योंकि ये इधर गया ये गुणा में। अब देखो टी की जगह आप क्या रखोगे, पूरे की जगह माइनस के एक बटा दो रख दो, तो आपके पास में क्यू टी आपको कितना दिया गया है, क्यू टी आपको दिया गया है चार टी की पावर थ्री प्लस में फोर टी का स्क्वायर माइनस में टी माइनस में वन। अपन क्या करेंगे, क्यू माइनस का एक बटा दो टी, तो ये हमारे पास में चार है, माइनस का एक बटा दो की पावर तीन है, प्लस में ये हमारे पास में चार है, माइनस का एक बटा दो की पावर दो है, माइनस में ये हमारे पास में अंदर है माइनस के एक बटा दो, और ये हमारे पास में है माइनस के वन। ठीक, तो हमारे पास में देखो क्यू माइनस एक बटा दो है, तो एक बटा दो है, इसकी पावर तीन है और विषम है और यहाँ पे माइनस है, तो माइनस है तो बाहर माइनस आएगा, चार गुणा एक बटा दो यानी दो की क्यूब कितना होता है, आठ होता है, तो एक बटा आठ प्लस में, अब देखो यहाँ पे प्लस क्यों आएगा सर जी, यहाँ पे यहाँ पर भी माइनस है ना, ठीक है मान लिया बात माइनस है, लेकिन इसकी पावर देखो कितनी है, इसकी पावर दो है, यानी पावर सम है तो ये बाहर सम निकालेगा। ये हमारे पास में यहाँ पे चार है, एक बटा दो का होल स्क्वायर अरे एक बटा दो का होल स्क्वायर क्या होगा, एक बटा चार होगा ना, एक बटा चार। अब देखो माइनस और ये माइनस प्लस एक बटा दो माइनस का एक बटा दो, इसको काट दो, ये हमारे पास में कितना आएगा, चार एकम चार, चार दो आठ, इस चार से ये चार कटेगा, तो हमारे पास में q माइनस का एक बटा दो कितना आएगा, ये तो आएगा माइनस का एक बटा दो, ये प्लस का एक, ये प्लस का एक बटा दो, ये माइनस का एक, ये इससे कटेगा, ये इससे कटेगा, बराबर रिजल्ट कितना आएगा, जीरो आएगा, बराबर जीरो आ गया। तो अब अगर इसका जो शेषफल यानी ये क्या बचा है, अगर ये जीरो आ गया, अगर कुछ और आता तो भी हमारे पास में क्या बोलते, इसको शेषफल बोलते। और यहाँ पे अगर हमारे पास में शेषफल जीरो आ जाता है तो हम बोलेंगे कि जो टू टी प्लस में वन है वो क्या है, क्यू टी का एक, जो भी क्यू टी आपको बहुपद दिया गया, क्यू टी बहुपद का एक गुणज है। लिखेंगे टू टी प्लस में वन, टू टी प्लस में वन बहुपद, बहुपद ये हमारे पास में फोर टी की पावर थ्री और ये हमारे पास में फोर टी का स्क्वायर, ये माइनस के टी है माइनस के वन है, माइनस के टी है माइनस के वन में, या इसका बहु भाग देने से टू टी प्लस में वन बहुपद का एक गुणज है, इसका क्या एक गुणज है। क्लियर हुआ क्या, यहां तक समझ में आया? तो आज की क्लास में हमने एग्जाम्पल किए हैं दस तक और भाग करना अच्छे तरीके से सीखा है, और ये आपकी शेषफल विधि भी हमने अच्छे तरीके से सीख ली है कैसे करते हैं। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे की जो क्लास रहने वाली है वो एक्सरसाइज दो पॉइंट तीन उस क्लास में कंप्लीट कर लेंगे। तो सेशन को ज्यादा से ज्यादा दिल से दबा के शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लें। पास में लगी बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पे आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।